Hello everyone, welcome to our YouTube channel सक्षंप डिजिटल टेक्नोजी So basically in this video we are just discussing the concept of bar chart in depth clear basically मैं सबसे पहले आपको बता दूँ कि मैं एक real life example के थरूँ आप concept clear करूँगा real data के थरूँ आप concept clear करूँगा previous video मैं आपको बता था कि pie chart को आप कैसे create करेंगे किस type के data पे create करेंगे क्या-क्या उसके necessary requirements होंगे data की कौन-कौन से variables होंगे कहा-कहा आप क्या-क्या-क्या पास करेंगे और उसको आप design कैसे करेंगे clear इसके बार मैं आपको एक नई page पे बार-चार्ट को इसके create करूँगा मैं इसका नाम देता हूं बार चार्ट, पेज का नाम देता हूं बार चार्ट, clear, basically मैं बार चार्ट पे यहां पर click करूँगा, और मैं सबसे पहले बता दूँँ आपको data किस type का होगा, तो मैं सबसे पहले जाता हूं data पे, तो basically मैंने दो variable लिए, जोकि आपका एक x-axis में होगा और एक आपका y-axis में होगा, तो आपका जो x-axis में होगा, वो month में आएगा, basically क्योंकि आप बोलेगे कि January में ये data, February में ये data, March में ये data, तो मैं x-axis में month लूँगा, y-axis में total students लूँगा, तो मैं इस से ये सुकर पहूँ लूँगा, like dummy data लिया है मैंने, कि इस particular month में आपका ये result था, लेकिन आपका इस particular month में ये graph गया, graphic license की bar chart बढ़ गया, clear, तो मैं आपको so करता हूँ, like with a power BI desktop, clear, तो मैं सबसे पहले लूँगा, column chart, तो simple मैं इस टे column chart ले ले लेता हूँ, यहाँ पर जैसे ही मैंने column chart पे click किय आपका column chart यहाँ पर आ गया है, मैं बोलूँगा कि इसके अंदर आप pass करें data, तो x-axis मैंने बोला, जैसे कि सबसे पहले मैं data को load करूँगा, वो आपका necessary part है, यहीं आपने pie chart वाले data को load किया था, बट यहाँ पर आपने load नहीं किया था, आपके, like आपके जो particular data है मैं बात क chart का, तो मैं सबसे पहले export करूँगा Excel से, और जो मेरा data है वो आपका save होगा, मैं यहाँ पर इसको save कर देता हूँ, मैं click करूँगा, सबसे पहले आपना data है pie chart नाम से, उसमें आपकी seat होगी particular नाम से, जो आपने अभी save की है, तो connecting जारी है, एक मिनिट वेट करेंगे, उसके आपका जो load हो जाएगा, तो मैं यहाँ पर बार चार्ट पर जैसे ही click करता हूँ, आप देख सकते हैं, आपका जो data है, वो so हो रहा है, आपका एक variable month, दूसरा आपका variable है total students, जैसे वो load करूँगा, तो आपका जो data है वो आजाएगा, यहाँ पर clear, दो second आप बेट करेंगे तो आपका जो data है वो load हो जाएगा, देखिए यहाँ पर data आपका load हो रहा है, आप देख सकते हैं, मेरा जो data है वो यहाँ पर load हो चुका है, यहाँ बार चार्ट देख सकते हैं, उसके अंदर दो column है, month और total students clear, तो मैं बार चार्ट भी ले चुका हूँ, बट मैं को जिस data क पास करना है, लग आपका x-axis में कहा जाएगा, y-axis में कहा जाएगा, और भी आपके पास like fields है, legends बगएरा, बट मैं भी आपको दो ही चीज़ हैं बताके, बार चार्ट बना के दिखा हूँगा, तो सबसे पहले मैं x-axis में बात करता हूँ, month, क्योंकि आपका जो x-axis है, वो month से होगा, और जो आपका y-axis है, वो आपका total students से होगा, clear, तो आप देख सकते हैं, सबसे ज़्यादा students आपके July में बता रहा है, 210, उसके लाबा आपका 180, उसके बाद 150, इस तरीके से आपका बार चार्ट है, जो create हो चुका है, clear, इस particular बार चार्ट को मैं like आपको जो है, design क करना है, तो मैं सबसे पहले बोलता हूँ कि आप design भी कर सकते हैं, तो मैं x-axis में like मैं चाहता हूँ कि जो आपके legend जो दिख रहे हैं, वो आपके थोड़े से बड़े होने चाहिए, bold होने चाहिए, color उनका कोई और होना चाहिए, तो आप अपने according change कर सकते हैं, सबसे पहले म change कर दूत effect में जाके मैं background color को कर देता हूँ थोड़ा सा इस तरीके का, उसके बाद मैं जाओंगा सिर्फ visual पर, visual पर जाके मैं जो bold है और जो आपका content है, उसको white कर सकता हूँ, but मैं यहाँ पर इनको black ही रखना हूँ, clear, तो आपका जो है legend में जो आपकी like x-axis में जो आपने ले रखा, इसको आप चेंज कर सकते हैं, अपना font size को भी आप change कर सकते है, point style को भी आप change कर सकते है, clear, इसके बाद जो title है, उसको भी आप change करना चाते हैं या नहीं, तो मैं उसको नही रखना चाता हूँ, तो मैंने just off कर दिया है, उसके बाद आता है, आपका y a access, y a access में आपकी values, values में आपका color, तो मैं simple बोलूँगा black color, black color के साथ आपका bold, और size थोड़ा सा बड़ा, clear, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका changes आ गया है, उसके लावा आप उसमें चाहते हैं title, या नहीं, तो मैं off कर देता हूं फिलाल में, तो आप देख सकते हैं, आपका title off हो चुका है, तो यह कुछ आपके design करने के तरीके थे, उसके लावा आप columns में जाएंगे, आपके columns में जाके आप बोलेंगे color, तो पहले मेरा all selected है, बट मैं चाहता हूं कि मैं को July को color देना है, as a green, तो मैं यहाँ पर color दे दूँँँगा आपका green color, clear, तो मैंने जैसे ही July को green दिया, उसके बार मैं चाहता हूं कि मेरा November को color जाना चाहिए, like थोड़ा सा कम green, मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा इस तरीके से देता हूं, तो आप देख सकते हैं, अपने according आप data को change भी कर सकते हैं, clear, तो मैं पहले जुलाई को थोड़ा सा dark कर देता हूं, सबसे पहले मैं जुलाई पर जाता हूं, और जुलाई पर जाके मैं एकदम dark green करूँगा, तो मेरा कुछ इस तरीके से मैंने green कर दिया, उसके बाद आप अपने according यहाँ पर, November को थोड़ा सा कम green और like August को उससे थोड़ा कम, तो इस तरीके से आप डिजाइन कर सकते हैं, अपने particular data को, like उनके columns को, तो यह आपका simple तरीका है, आपके data को represent करने का, मैं यहाँ पर मै को थोड़ा सा color red दिऊंगा, basically आप किसी भी data पर काम करेंगे, तो उससे कुछ sense ने करना चाहिए, तो यह एक sense है कि like यह जो थोड़ा सा माई का मन्त है, इसमें थोड़ा सा कम like जो भी gain या आप जो भी तरीके के data पर काम करेंगे, तो वो आपका so कर रहा है clear, तो like मैं fab मैं बोल दूँगा कि yellow yellow था clear, तो मैं यहाँ पर fab को yellow yellow दे दूँगा, यहाँ पर जो आपका fab है, इसको मैं yellow yellow दे दूँगा clear, तो इस तरीके से आप अपने data को पर color भी changes कर सकते हैं, मैं अब यहाँ पर सभी colors में change करके नहीं दिखाऊंगा, बट आपको idea clear हो गया, कि आप किस तरीके से colors को change कर सकते हैं, clear, उसके बाद revenues बगरा में कोई काम नहीं करूँगा, data levels में कोई काम नहीं करूँगा, आप चाहते हैं कि इन में so हो, तो आप कर सकते हैं अपने according change, बट मैं यहाँ पर इनको नहीं रखूँगा, ठीक है, रख भी सकते हैं, ठीक है, मैं भी रख लेता हूँ, series में all रहेगा, उसके लाब आपका जो data levels है, उसमें horizontal में रखना है, या आपको vertical में रखना है, मैं यहाँ पर vertical रखता हूँ, तो vertical हो जाएगा, horizontal हो जाएगा, horizontal हो जाएगा, clear, position inside या outside, मैं outside end रखूँगा, तो आपका outside में हो जाएगा, जो values दी हैं, उनको आपने थोड़ा सा वड़ा करना है, तो आपको वड़ा हो जाएगा, bold करना है, bold हो जाएगा, अपने according आप अपने particular बार्चार्ट को create कर सकते है, clear, इसके बाद मैं चाहता हूँ कि, like उसका जो color है, वो भी आपका same here, ये details बगरा, background बगरा, आपने according चेंच कर सकते है, clear, इसके बाद मैं चलता हूँ, general पे, general पे जाके मैं effect पे सबसे पहले changes करूँगा, ताकि आपका जो वार्चार्ट है, और अच्छा देखना चाहिए, तो उसके लिए मैं सबसे पहले visual water दूँगा, और वो भी आपकी full round में दूँगा, clear, तो आपका थोड़ा सा changes आया हुगा, उसके बाद आपका shadow है, वो आप देना चाहते हैं, black color में, outside में, bottom right, clear, तो ये आपका shadow देने के बाद थोड़ा सा और impact आ गया है, उसके बाद मैं जाओंगा, कि title को भी थोड़ा सा middle में लाईए, थोड़ा सा changes में लाईए, तो मैं यहाँ पर सबसे पहले उसको middle में करूँगा, gold करूँगा, और aerial black करूँगा, clear, उसके बाद थोड़ा सा title आप जो रखा है, sum of total student by month, यह आप same रेने दीजिए, बड़ा करना चाहते हैं तो बड़ा कर दीजिए, इस तरीके से मैंने एक बारचार्ट को create किया है, with like raw data से, मैं एक बात करो, तो simple आपका excel seat में एक normal data था, उसको आपने insightful data बना दिया, clear, तो बारचार्ट को आप इस तरीके से create कर सकते हैं, तो thank you so much, subscribe और YouTube channel, सक्चम Digital Technology, बाइबाइ,